नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। अब देखिए आज की इस वीडियो में बात करूंगा अबाउट इंपॉर्टेंट मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए टॉपिक वाइज मैं मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन लेके आया हूं IIT JAM के लिए। हालांकि आप लोग अगर पढ़े होंगे तो एनालिसिस किए होंगे, अगर आपने नहीं किया है तो इससे मैच कर लीजिए कि क्या आपकी प्रिपरेशन ऐसी ठीक चल रही है या नहीं ठीक चल रही है। आप मैच करते जाइएगा इस चीज़ से, ठीक है। देखिए दोस्तों, बात करते हैं बायोकेमिस्ट्री से पहले हम लोग सेल बायोलॉजी की। तो सेल बायो में कितने क्वेश्चन आए। अच्छा एक चीज़ और, 2017 से लेकर के 2022 तक जितने क्वेश्चंस आए हैं मैं उसका डिस्कशन करूंगा, ठीक है। सेल बायो में दोस्तों जो है 2017 में 3 क्वेश्चंस आए थे, 2018 में आप देखेंगे तो 2 क्वेश्चंस आए थे, फिर 2019 में 2 क्वेश्चंस आए थे, 2020 में 2 क्वेश्चंस आए थे और 2021 में 5 क्वेश्चंस आए थे, 2022 में 3 क्वेश्चंस आए थे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों लगातार अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आए आते रहे हैं। आप 22 में देखिए तो 5 क्वेश्चंस आ गए थे, ठीक है। और 2022 में आपका 5 क्वेश्चन, 2021 में 5 क्वेश्चंस आ गए, ये काफ़ी बड़ी बात है, ठीक है। अब हम लोग बायोकेमिस्ट्री में बात करते हैं तो 2017 में दोस्तों ध्यान दीजिएगा 3 क्वेश्चंस आए थे और 6 क्वेश्चंस आए थे आपके 2018 में, 7 क्वेश्चन आए थे आपके 2019 में, फिर 2020 में, 21 में और 22 में, तीनों में 5 5 5 आए हैं। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा है ये संख्या, ठीक है। तो काफ़ी क्वेश्चंस आते रहे हैं। 2022 में तो कमाल ही हो गया, 5 क्वेश्चंस आ गए, फिर आ, आपका 21 में भी 5, 20 में भी 5 और 19 में तो 7 क्वेश्चंस आ गए थे। तो बायोकेमिस्ट्री कितनी इंपॉर्टेंट है आप देख सकते हैं इस चीज़ को। फिर दोस्तों microbiology में 2017 में 2 क्वेश्चन, फिर 5 क्वेश्चन, फिर आपका 3 क्वेश्चन, फिर 8 क्वेश्चन, फिर 2, फिर 8, यानी कि 2017 में 2, 2018 में 5, 2019 में 3, 2020 में 8, 2021 में 2 और 2022 में 8 क्वेश्चंस आ गए। microbiology तो और इम्पोर्टेंट हो गया, ठीक है, तो आप इसको नहीं छोड़ सकते हैं, ठीक है। एनिमल फिजियोलॉजी, एनिमल फिजियोलॉजी में 2 क्वेश्चंस, 2, 5, 3, 8, 2 और 8, 2017, 18, 19, 20, 21 और 22, 22 में 8 क्वेश्चंस आए थे, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग टेक्सोनॉमी की। टेक्सोनॉमी में आपका 2017 में एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, 2018 में एक क्वेश्चन आया था, 2019 में एक भी क्वेश्चन नहीं आया, 2020 में 2 क्वेश्चन, 2021 में 2 क्वेश्चन, 2022 में एक भी क्वेश्चन नहीं था टेक्सोनॉमी से, ठीक है। तो आप देख सकते हैं। अब मैं 5 साल की पेपर की एनालिसिस क्यों कर रहा हूँ, रीज़न ये है दोस्तों कि आप जो है 5 साल के पेपर को देखेंगे तो काफ़ी बदलाव हुए हैं, ठीक है। उससे पहले जो पेपर्स होते थे वो रिलेटिवली एज कंपेयर अब 2005 अगर आपके पास सैम्पल पेपर हो तो 2005, दो हज़ार छः, दो हज़ार सात आठ के सवाल देखेंगे तो रिलेटिवली बहुत ईजी थे, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाया करते थे, तो वो अक्सर लग जाता है, ठीक है। तो उस, उस सवाल को बहुत ही सीरियसली नहीं लेना है, ठीक है। हालांकि प्रैक्टिस कर सकते हैं आप लोग, लेकिन फिर भी अब पैटर्न चेंज हो चुका है, तो अब उसके हिसाब से इसीलिए मैं पाँच साल पे पहले के पेपर की एनालिसिस लेकर के आया हूँ आपके सामने, ठीक है। इकोलॉजी में जो है दोस्तों एक क्वेश्चन आया था 2017 में, एक क्वेश्चन, 2018 में दो क्वेश्चन, 2019 में एक क्वेश्चन आया था, 2020 में दो आए थे, 2021 में एक क्वेश्चन आया था और 2022 में तीन क्वेश्चन आए थे। तो ये भी है, इंपॉर्टेंट है, लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है as compare to rest of the units, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग इवोल्यूशन की। एक सेकंड दोस्तों, मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो, ठीक है। इवोल्यूशन की अगर हम लोग बात करें तो 2017 में एक भी नहीं आया, 2018 में एक भी नहीं आया, लेकिन 2019 में तो कमाल ही हो गया, पांच क्वेश्चंस आ गए। फिर जो है दोस्तों 20 में एक और 21 में तीन और पांच क्वेश्चंस आए थे 2022 में। तो इवोल्यूशन भी अब इंपॉर्टेंट हो जाता है, छोड़ेंगे तो नहीं है लोग, देंगे ज़रूर, ठीक है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, अब आप खुद गेस करिए कि ये कितना इंपॉर्टेंट होगा। हालांकि सत्रह में 2017 में एक भी क्वेश्चन नहीं आया, 2018 में एक भी क्वेश्चन नहीं आया, ठीक है। अब बात करते हैं 2019 की, तो अचानक से ये लोग क्वेश्चन देने लगे, पांच क्वेश्चन, फिर एक क्वेश्चन 2020 में, फिर 21 में जो है तीन क्वेश्चन और 22 में पांच क्वेश्चंस। तो आप लोग देख सकते हैं। तो अगर मैं इसके हिसाब से कंक्लूजन निकालूं तो बायोकेमिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, microbiology बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आप मीडियोकर कह सकते हैं या एवरेज जो अच्छा मार्क्स दे सकती है, animal physiology and your evolution, recombinant DNA technology. Taxonomy और इकोलॉजी से रिलेटिवली उतने नहीं आए हैं, ठीक है। हालांकि आईआईटी हर बार सरप्राइज कर देती है, तो आप बिल्कुल भी ये मत सोचिएगा कि बस यही सारे हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप बायोकेमिस्ट्री और microbiology में नहीं प्रिपेयर्ड हैं तो प्रिपेयर हो जाइए। मैं बस ये इंडिकेशन देना चाहता हूँ। डेटा पे अगर आप काम करते हैं ढंग से तो आप, हो सकता है आपका लक खराब हो तभी आप जो है पेपर बिगाड़ सकते हैं, वरना डेटा बहुत ही फैक्ट रिलीज़ करता है, ठीक है। डेटा होगा आपके पास तो आप बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं उस पेपर पे और उस चीज़ पे जिस पे आप फोकस्ड हैं इस वक्त राइट now, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों जेनेटिक्स की। तो दोस्तों जेनेटिक्स आप समझ ही सकते हैं, हर इंपॉर्टेंट, हर इंपॉर्टेंट एग्जाम में ये बहुत ज़रूरी होता है और सारे एग्जामिनर का फेवरेट भी होता है। 2017 में एक क्वेश्चन, 2018 में दो क्वेश्चन, 2019 में एक क्वेश्चन, 2020 में एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, 2021 में पाँच क्वेश्चन, 2022 में पाँच क्वेश्चन। तो दोस्तों देख सकते हैं ये भी आ, बहुत इंपॉर्टेंट है, आ, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं, क्या ही बोलें, क्वेश्चंस की संख्या देखिए बहुत खास नहीं रही है, अचानक से बढ़ाए हैं ये लोग। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी को आप देखिए, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी बिल्कुल मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, मतलब मैं इसके ऊपर ट्रिपल स्टार बनाता हूँ और आप एनालिसिस देता हूँ, आप खुद समझ जाएंगे। 2017 में भी पाँच क्वेश्चंस आए थे, आप देखिए, देखते जाइए बस डिजिट को कितने ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चंस आते गए हैं।
2018 में तीन, 2019 में तीन, 2020 में दो, 2021 में आपका तीन और 2022 में आपका पाँच। तो आप देख सकते हैं हर बार तीन पाँच तीन पाँच ऐसे ही क्वेश्चंस आते रहे हैं। इम्यूनोलॉजी अगेन इंपॉर्टेंट है, लेकिन as compare to molecular biology, biochemistry and microbiology not that much important. Important है लेकिन नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो दो क्वेश्चंस आए थे, फिर दो आया था, फिर दो, 2017, 2018, 2019 में कोई क्वेश्चन नहीं, 2020 में दो, 2021 में तीन और 2022 में दो से तीन सवाल बने थे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इम्यूनोलॉजी से भी लगभग लगभग हर साल ही सवाल आया है, एक साल बस गायब था। प्लांट फिजियोलॉजी, प्लांट फिजियोलॉजी से अब आप यकीन नहीं करेंगे, प्लांट फिजियोलॉजी इक्वली इंपॉर्टेंट है जैसे एनिमल फिजियोलॉजी है और recombinant DNA technology and molecular biology. अब बायोटेक में इसका क्या इस्तेमाल है वो तो आप लोग जब एमएससी करने घुसेंगे तब पता करिएगा, ठीक है। तो 2017 में दो, 2018 में एक, 2019 में एक, 2020 में दो, 2021 में दो, 2022 में पाँच क्वेश्चंस। अब आप देखिए बैक टू बैक कितने सवाल आते गए हैं इससे, ठीक है। तो दोस्तों ये था एक एनालिसिस आपका, जो आप पढ़ाई कर रहे हैं biology में। तो बायोकेमिस्ट्री में कितना क्वेश्चंस आएंगे आप देख सकते हैं। बायोकेमिस्ट्री में ये है, microbiology में ये आता रहा है, एनिमल फिजियोलॉजी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, टेक्सोनॉमी और इकोलॉजी मैं कह सकता हूँ कि आप अगर, अगर, अगर लीव भी कर देते हैं तो नॉट अ बिग डील, लेकिन आईआईटी कभी भी सरप्राइज कर सकता है, ठीक है। इवोल्यूशन में आप देख सकते हैं क्वेश्चंस आते रहे हैं। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी पहले दो साल सीरियस नहीं लिया इन्होंने, फिर सीरियस लेने लगे लोग। फिर उसके बाद जेनेटिक्स में आप देख सकते हैं इतनी इंपॉर्टेंस है इसकी। मोल बायोलॉजी में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट, इम्यूनोलॉजी पे भी और प्लांट फिजियोलॉजी पे भी। तो दोस्तों ये था आज का discussion about the analysis of the papers, ठीक है। एनालिसिस जो हुआ है, जो डेटा मैं आपके सामने प्रेजेंट किया हूँ अबाउट द एग्जामिनेशन और क्या-क्या पूछे गए हैं सबसे ज़्यादा सवाल और क्या कम पूछा गया है वो मैं आपको बताने की कोशिश किया हूँ। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।